आज हम बनाएंगे घर पर veg pasta. ये खाने में बहुत ही टेस्टी होता है, बनाने में आसान होता है और कम से कम पचास रुपए के खर्चे में चार प्लेट veg pasta बन जाता है। Veg pasta बनाने के लिए गर्म पानी में डालेंगे आधा चम्मच नमक और दो छोटे चम्मच भर के तेल डाल देंगे, जिससे कि पास्ता हमारा चिपकेगा नहीं जब हम इसे उबाले उबालेंगे। तो पानी में जैसे ही उबाल आने लगेगा उसके बाद हम पास्ता डाल देंगे इस गर्म पानी में और पानी थोड़ा ज़्यादा ही रखना है हमें गर्म करने के लिए, ताकि पास्ता जब उबले तो ये चिपके नहीं आपस में और खुले खुले से रहे हमारे पास्ता। तो दो मिनट तेज़ आंच पे उबालेंगे, उसके बाद ढक्कन लगा के इसे एक मिनट धीमी आंच पे उबालेंगे। अब हमें इसे फिर से चेक करना है तो आप देखेंगे कि पास्ता थोड़ा सा हल्का सा सॉफ्ट हो गया है और फूल भी गया है। तो यहाँ पे हमें पास्ता को अब खुला ही रखना है। ये देखिए पास्ता हमारा हल्का सा सॉफ्ट हुआ है। तो अब हमें इस गैस की फ्लेम को ऑफ करना है और ढक्कन लगा के तकरीबन दो मिनट या फिर तीन मिनट पास्ता को छोड़ देना है। सिर्फ दो से तीन मिनट के भीतर ही आप देखेंगे गैस की फ्लेम ऑफ था, फिर भी हमारा पास्ता एकदम बढ़िया सा फूल गया है। इससे ज़्यादा आप पानी में नहीं छोड़िएगा दोस्तों, नहीं तो आपका पास्ता टूटने लगेगा। और यदि आपका पास्ता बहुत ज़्यादा उबल भी जाता है गलती से, तो आप इसे सीधा ही ठंडे पानी में डालेगा, गर्म पानी में, गर्म पानी से निकालते ही। तो हमारा पास्ता तो एकदम बढ़िया सा उबल गया है। अब इसे पकाने के प्रोसेस पे चलते हैं। तो कढ़ाई में डालेंगे एक बड़ा चम्मच तेल और एक चम्मच भर के हम देसी घी या फिर बटर ले लेंगे, एकदम मार्केट स्टाइल टेस्ट आएगा। अब एक चम्मच भर के अदरक और लहसुन का पेस्ट ले लेंगे और इसे हल्का सा मिला देंगे कढ़ाई के अंदर ही और हल्का सा पका लेंगे। जैसे ही ये हल्का सा कुक होने लगेगा ना, उसके बाद हमें डाल देना है अपने पसंद के जो भी वेजिस आपको पसंद हो। बहुत सारे वेजिस खाने से हमारी हेल्थ अच्छी रहती है और ये काफ़ी अच्छे से हमें पच भी जाता है, क्योंकि मैदा होता है पास्ता में तो बहुत ज़्यादा मैदा हमें नहीं खानी चाहिए, पर उसके साथ यदि हम वेजिस खाते हैं ना तो ये हमारे हेल्थ के लिए नुकसानदायी नहीं होता है। तो इसे वेजिस को हम कुछ दो मिनट पका लेंगे। उसके बाद काली मिर्च का पाउडर डालेंगे, दस से बारह काली मिर्च को पाउडर बना के डाल देंगे और अब टेस्ट अकॉर्डिंग नमक डाल देंगे। अब ये दो इंग्रेडिएंट्स डालने के बाद हमें इसे अच्छी तरह से मिला देना है। और अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे सीधा ही हमारा उबला हुआ पास्ता। गैस की फ्लेम धीमी रखनी है हमें। पास्ता डालने के बाद मैंने मैगी मसाले का पाउडर लिया है। यहाँ पे मैगी मसाले से आप ये पास्ता बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको मज़ा आ जाएगा पास्ता खाते समय। तो मैंने एक पाउच तो मैगी मसाले का डाल दिया है, इसे एक बार मिला के देख लेंगे। मैंने यहाँ पे पहले से ही दो मैगी मसाले ख़रीद के रखे थे कि बाई चांस यदि कम रह गया मसाला तो हम इसमें और डाल सकते हैं। तो मुझे यहाँ पे मसाला थोड़ा सा कम लग रहा है तो मैं एक और पाउच जो मेरे पास पहले से ही रखा है ना वो डाल देंगे। दो पाउच मैंने मैगी मसाला डाला है, ये दस रुपये का है और बीस रुपये का हमारे पास था पास्ता और ये वेजिस है। तो बीस से तीस रुपये के खर्चे के आसपास हमारे तीन से चार प्लेट भर के ये पास्ता बन जाता है। दोस्तों आप ये बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और गर्मियों में वैसे ही बार बार भूख लगती है तो पास्ता बच्चों को बहुत पसंद आता है।
अब हम यहाँ पे पूरा पास्ता बनने के बाद जब गैस फ्लेम ऑफ करेंगे ना, उसके बाद एक बड़ा चम्मच भर के हमें डाल देना है टोमेटो केचप। एकदम बढ़िया सा टेस्टी सा हमारा ये पास्ता बनकर तैयार हो गया है। आप ये पास्ता बनाएं, खाएं और अपने प्यारे से कमेंट शेयर करें। और यदि आप चैनल पर नए मेहमान हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए बाय बाय।